तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको ऑनलाइन फोरम फिल करने मक्त है जो उसमें handwritten declaration मागे गया है वो आपको कैसे note करना है और उसको आपको कैसे edit करना है जिससे आपके फोरम reject होने के chances बहुत कम रहेंगे तो जो भी मैं process बताऊंगा आपको तो आप इसी को देखकर अपना भी handwritten declaration वो note करना है और अपने online form में upload करना है तो फिर इससे आपको कोई भी problem नहीं होगी तो बात करते हैं आप तो आपको handwritten declaration ये जो format में आपको दिखा रहा हूँ तो इसी format में आपको अपना handwritten declaration वो भनना है एक आप blank paper ले ले लेना white paper जैसे A4 size का कोई भी white paper ले लेना उसमें आपको एक pen से लिखना है कोशिश करना आप black pen से note कर वे से blue pen से भी कर सकते हो लेकिन ज़्यादा तर chance में black pen ही मागा जाता है तो आप black pen से यह जो handwritten declaration है यह फिल करना है तो बात कर लेते हैं आपको यह भनना कैसे है तो सबसे पहले आपको यह comma लगाना है inverted comma फिर आपको लिखना है आई फिर इस वाले box माँ आपको अपना नाम लिखना है जैसे किसी का नाम मनोज है तो वो यहाँ पर अपना नाम लिखना और नेम फिल करने वक्त है आप एक बात कर ध्यान देना जैसे मैंने आपको बताया कि मनोज मैंने बताया आपको नाम तो मनोज का जो पहला वर्ड जो वर्ड है यह आपको कैपिटल में रखना है और बागी के जिनिवी वर्ड है उनका आपको स्मॉल में रखना है तो उस तरह आप अपना भी नेम यहाँ पर फिल कर देना फिर सबसे पहले मैं आने आपको बता दे है, hereby declare that all the information submitted by me in the application forum is correct ठीक हो गया इनना लिखने के बार यहाँ पर आपको एक कॉमा एगा फिर आएगा आपका true and valid फिर आपका आएगा यहाँ पर dot फिर यहाँ पर फिर आई जो होगा capital letter में होगा I will present the supporting documents as and when required फिर dot लगाने आपर फिर उसके बाद invited, बन दे तो इसको आप इसी format में लिखने के कोशिश करना फहले आई फिर उसके बाद name आजाएगा आपका फिर उसके बाद hairwear declared that फिर इसको एक line में लिखना है आपको इसी format में लिखना है जैसे height and width इसकी बना के रखना है ऐसे नहीं कि आप एक page में यहां से पूरा लंबा एक ही में लिख रहे हो इसको थोड़ा नीचे को तिन्चा line में लिखने के कोशिश करना फिर इससे आपको जो फोर्म में reject होने के chances कम रहेंगे तो उसके बाद आप बात करते हैं कि आपको इसको edit कैसे करना है जैसे मैंने ESIC का यह फोर्म देखा था तो ESIC के फोर्म में आपको जो handwritten लिखने के बाद आपको उसका edit भी करना होगा फिर उसके बाद आपको उसमें upload करना होगा तो आप mobile phone के मार्यम से यह जो handwritten declaration है जो आपने अपनी notebook में लिख लिया है उसको आपको कैसे उसमें edit करना है तो उसके बारे में आप बात कर लेते हैं तो उसमें जो आपका जो format मागा गया था वो JPEG और JPEG format में मागा गया था तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको यो कैसे set करना है और उसके height और width थे किन्नी मागी गई है और उसको किन्नी kb तक उसका size अगना है तो वो भी आगे discuss करेंगे तो इसे mobile phone के मादरम से edit करने के लिए आपको play store में जाना होगा और एक application आपको download करना होगी तो मैं आपको play store में लेके चलता हूँ तो दोस्तो मैंने अपने mobile phone का play store open कर लिया है तो उसके बार आपको इस search box में आपको एक application को सर्च करना होगा जिसका नाम है id photo id photo आपको लिखना होगा ये आप जैसे सर्च करोगे उसके बार आपके जो application है ये आगी जिसका आप लोगो आप देख लो ये है उसका लोगो तो इस application को आपको download करना होगा ये जो application है मैंने already download कर लिया है तो तब मैं उसमें open का option आ रहा होगा तो आप इसको download कर लियना है तो अब आगे मैं आपको बताता हूँ कि आपको self declaration form वो edit कैसे करना है तो ये mobile application को आप जैसी on करोगे तो उसके बार आपका जो mobile का interface होगा कुछ इस तरह होगा तो आपको new photo में click करना होगा सबसे पहले new photo में click करने के बार आपको इसमें हमना size select करना होगा जैसे ESIC क्या जो online forum आ रहा है उसमें जो size मागा गया है उसके बार में हम discuss करेंगे तो आपको नीचे add on size दिखाए दे रहा होगा तो इसमें आपको click करना है तो उसके बार आपको इसको pixel में ही रहने देना है जैसे इसमें बहुत साइ option आ रहे है तो आप इसको pixel में edit कर सकते हो और centimeter में भी कर सकते हो लेकिन फिलाल में pixel में बता देता हूं उपको तो pixel में जो उसकी width मागी गई है 800 मागी गई है उसकी width और जो height उसकी मागी गई है वो मागी गई आपको 400 तो आपको width इसकी 800 डाल देनी है और इसकी height 400 डाल देनी है तो जल्दी से में इसे fill कर देता हूं तो दोस्तों मेरा जो साइज आईव सिलक्ट हो गया है कुछ इस तरह आपको हैंड रेटन का डिकलीडिशन का फॉरम है इस तरह का आपका फॉरमेट आजाएगा उसके बाद आपको नीचे डन कर देना है फिर डन करने के बाद आपको यहाँ पर बोल ला है कि आपको गयल्जे से हमनी जो हेंड डिकलीडिशन की फोटो आपने खीची है उसको आपको यहाँ से ले लेना है तो यह गयल्जे वाले ऑप्शन से आप वो फोटो ले सकते हैं आप चाहो तो यह कैमरी का यूज करके भी वो फोटो की सकते हो जो कॉपी में आपने लिखा है तो फिलाल मैं गैली से वो फोटो ले लेता हूँ तो दोस्तों मैंने जो handwritten declaration का जो format बनाए था तो उसे ले लिया है demo के room में आप इसे हाज से लिखे यहाँ पर upload करना है फिलाल मैं Demo के room में आपको बदा दे रहा हूँ फिर उसके बार आपको start editing पर क्लिक करना है लिख अपनी साव से adjust कर लेना है फिर उसके बार उपर भार next का option दिखाए दे रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद फिर आपको क्रोप का ओक्षन आ रहा होगा क्रोप आपको क्लिक करना है फिर आपको अपने साब से इसे क्रोप कर लेना है यह पूरा नहीं आ रहा है लेकिन आप जो फोटो खिचोगे उसे पूरा लाने के कोशिश करना है तो यह जो बॉक्स जैसा बन रहा है वाइट वाला तो इसी में आपका पूरी फोटो एडिट होगी फिलार में डेमो के रूम में आपको बता रहा हूँ पिर आपको क्रोप पर ओके करना है फिर आपको नीचे बहुत इसमें फिल्टर पर पिर आपको दिखाए दे रहे हूँ इनका यूज आप चाहो तो कर सकते हो फिर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है फिर आपको शेव पर कलिक करना है तो दोस्तों इस तरह हमारी photo तायार होगी है तो अब आपको इसको जो JPEasy Formant में ही रहने तीना है आपको जिस भी Formant में मांगा गया है फिलाल जो ये फोरम आयाता है जिसके पार्ल में मैंने आपको बताया तो इसमें JPEasy Formant में ही मांगा गया है उसमें जो file का size मांगा गया है वो आपका 50 से 100 kb के बीच में इसका size होना चाहिए तो यह लगबग 109 kb का है तो इसे हम कम कर लेते हैं 50 से 100 kb के बीच में 61 लगबग हमने इसे रख दिया है उसके बाद नीचे यहाँ पर save का option आ रहा होगा यहाँ पर आपको दिखाया दे रहा होगा save का option तो यहाँ पर जैसे click करोगे तो यह जो photo होगी आपके गेलजी में save हो जाएगी तो इसके बाद आप अमना जो यह जो hand return declaration है इसको आप upload कर देना अपने online forum में तो इसी तरह आप अमना जो left thumb impression और photo signature जिनने भी document आपको मागे गए हैं आप इसी application के मादम से उसे edit कर सकते हो तो I hope आपको इस video से थोड़ वाथ help मिली होगी तो मिलते भी एक next video में